हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी बिल्कुल ठीक होंगे और अपनी जो तैयारी है उसे ज़बरदस्त कर रहे होंगे। जैसे कि मैंने प्रीवियस वीडियो में पूछा था आप सभी से, तो आप सभी ने बताया भी था और आप सभी को हमारी videos काफ़ी अच्छी लग रही है, हेल्पफुल लग रही है, तो इसके लिए बहुत ज़्यादा खुशी हो रही है मुझे बातें जानकर, जैसे कि आप सभी कमेंट करके बता रहे हैं। तो यहाँ पर आज हम लेकर आए हैं चैप्टर 8 MCQ, यानी कि आपकी तैयारी को और भी बहुत बढ़िया करने के लिए जो आपका चैप्टर है, जो आपको डिफ़िकल्ट लगता है, उस चैप्टर के हम पहले ही एक्सप्लेनेशन जो videos थी वो बना चुके हैं। नहीं देखी है Newton का लॉ तो उसे देख लो फटाफट, मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी और कमेंट बॉक्स में पिन कर दूंगी, ठीक है। अब यहाँ पर हमारा जो चैप्टर 8 है जिसका नाम है जो जैव यांत्रिकी वाला जो चैप्टर है वो हम करेंगे। तो आप सभी का स्वागत है फिर से एक बार हमारे यूट्यूब चैनल yoneek classes पर, ठीक है। और अगर अभी तक आप सभी ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया किसी ने तो सब्सक्राइब कर दो, शेयर करो और सब्सक्राइब करके साइड में बेल आइकन है उसे प्रेस कर लें, जिससे नोटिफिकेशन आप सभी के पास पहुंच सके। और लाइक कर देना क्लास को अगर अच्छी लगे तो, ठीक है। अब यहाँ पर हम जो अपना चैप्टर 8 है हमारा, इसमें से बेसिकली क्या क्या चीज़ें पूछी जाती हैं, या फिर ये कहूँ पूरे के पूरे सिलेबस में से आपका इंपॉर्टेंट टॉपिक कौन से हैं, उसकी videos भी मैंने आप, आप सभी के लिए अपलोड कर दी है। नहीं देखी है तो आप सभी को देखनी चाहिए वो ज़रूर, जिससे आपको पता चलेगा किस टाइप के क्वेश्चन कौन से टॉपिक्स पूछे जाएंगे। तो 100% गारंटी है वहीं से सब कुछ आने वाला है बिल्कुल। और नहीं आए तो कमेंट बॉक्स में मुझे बता देना, ठीक है। अब यहाँ पर जो है चैप्टर 8 के MCQ स्टार्ट करने वाली हूँ, साथ साथ में आंसर देने आप सभी को। तो फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अपना। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन देखने से पहले कलर चेंज कर लेते हैं। चलिए देखिए यहाँ पर हमारा जो क्वेश्चन है पूछा गया है, शरीर के किनारे पर क्षैतिज स्थिति से ऊपरी अंग लौटना, यानी कि शरीर के किनारे से, इसका मतलब है कि आप जब खड़े होते हो तो उस साइड से, जैसे कि व्यक्ति खड़ा है यहाँ पर, तो यहाँ पर उसके हाथ ऐसे अड़े होंगे, इस तरीके से यहाँ पर लगे हुए होंगे, यानी कि शरीर के पास है वो, ठीक है। शरीर के किनारे का मतलब यहाँ पर यही है, जैसे समुद्र का किनारा होता है तो समुद्र के बिल्कुल लास्ट की वो होती है ना पूरी बाउंड्री उसमें, तो इसी तरीके से शरीर के किनारे पर आपके जो हाथ हैं या फिर कुछ भी शरीर का अंग है वो क्या कर रहा है, ऊपरी जो है ऊपरी अंग लौटना है, ठीक है, वापस आ रहा है। तो इसको क्या कहा जाएगा? तो इसका मतलब है ऊपरी अंग लौटना, इसका मतलब है लौटने का मतलब वापस जा रहा है, आ नहीं रहा है। तो यहाँ पर ये लगा हुआ है शरीर का अंग और अब वो क्या कर रहा है, ऊपरी जो अंग था वो वापस ले जो है वो लौट रहा है, इस तरीके से जा रहा है। इसका मतलब क्या है, यहाँ पर मैंने बताया हुआ जब मध्य रेखा से जो शरीर का कोई भी अंग जो होता है वो दूर जाता है तो उसको कहा जाता है एबडक्शन, ठीक है। तो इसलिए सी वाला ऑप्शन आपका यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। ये बात समझ में आई?
ठीक, अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं अपने। हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर हमसे पूछा गया है, मैचिंग दी गई है, हमसे पूछा गया है जोड़ों को सीधा करना, ठीक है, जो जोड़ होते हैं उन्हें सीधा करना और फैलाना, ठीक है, यहाँ पर करना लिखा है, इसे करना कर लेना, जोड़ों को सीधा करना या फैलाना जिससे भागों के बीच के कोण में वृद्धि हो जाती है। तो सिंपल सी बात पता चल रही है, जो जोड़ होते हैं अगर हम उन्हें सीधा करते हैं तो इससे क्या हो रहा है, जो कोण है उसमें क्या हो रही है, वृद्धि हो रही है। तो कोण में जब वृद्धि होती है तो उसको क्या कहा जाता है, कोण में जब वृद्धि होती है उसको क्या कहा जाता है, मुझे कमेंट बॉक्स में फटाफट बताओ, बताओ क्या कहा जाता है। इसे एक्सटेंशन कहा जाता है। एक्सटेंशन का मतलब ही होता है बढ़ाना, ठीक है। हम कहते हैं ना कि जो डेट है वो एक्सटेंड की कर दी गई है इस तरीके से, तो एक्सटेंशन का मतलब होता है बढ़ाना। तो कोण के बीच में जो दूरी है जब वह बढ़ जाती है तो उसको क्या कहा जाता है, एक्सटेंशन कहा जाता है। तो फर्स्ट वाले का ऑप्शन हमारा यहाँ पर एक्सटेंशन ये हो गया, ये दूसरे वाला करेक्ट। तो देखो दूसरा फर्स्ट वाले ऑप्शन में सभी दूसरे दे रखे हैं, ठीक है। अब हमें नेक्स्ट भी देखना पड़ेगा। तो देखो नेक्स्ट वाला देखिए, यह एक जोड़ के चारों ओर झुकने वाले भागों के रूप में वर्णित है कि उनके बीच का कोण कम हो जाता है। फिर से जो जोड़ हैं जब वह झुकते हैं, यानी कि आपने देखा होगा कि आपका सामान कुछ नीचे गिर गया है तो आप क्या करते हो, आपके पैर के पास गिर गया तो आप झुककर उसे लेते हो, ठीक है। या फिर हम जैसे कि पैर वगैरह छूते हैं तो झुककर छूते हैं, इस तरीके से एग्जाम्पल ले सकते हैं। याद करने के लिए मैं डेली लाइफ का एग्जाम्पल दे रही हूँ आपको। तो आप ऐसे करते हो तो जब आप झुकते हो तो आपके जो जोड़ होते हैं वो क्लोज आ जाते हैं, यानी कि जोड़ों के बीच में जो दूरी होती है, जो कोण होता है वो कम हो जाता है। तो उसको क्या कहा जाता है, एक्सटेंशन का बिल्कुल अपोजिट होता है फ्लेक्शन। आपको ध्यान रखना है, एक्सटेंशन का अपोजिट है फ्लेक्शन। एक्सटेंशन, एक्सटेंशन तो याद हो गया, यानी कि एक्सटेंड कर दिया गया कुछ, ठीक है, बढ़ा दिया गया कुछ, यानी कि कोण में जो दूरी है वो बढ़ गई, और ये इसका बिल्कुल अपोजिट हो गया फ्लेक्शन। तो ये हो गया इसका। तो देखो वन कहाँ पर है, बस दो ऑप्शन में दिया गया है, कै में और खे में, इन दो ऑप्शन में यहाँ पर ये वन दे रखा है। अब हमें नेक्स्ट भी देखना पड़ेगा। नेक्स्ट देखो इसे कह रखा है, इसे एक भाग को मध्य रेखा से दूर जाने के रूप में जाना जाता है। जब मध्य रेखा से कोई भी हमारे शरीर का जो अंग है, जो भाग है, वो दूर चला जाता है तो उसको क्या कहा जाता है, उसे एबडक्शन कहा जाता है। आपको ये बात ध्यान रखनी है, ठीक है। जब वह दूर चला जाता है तो उसे एबडक्शन कहा जाता है। तो ये हमारा ये वाला जो ऑप्शन है यहाँ पर ये ठीक हो जाएगा, एबडक्शन। एबडक्शन जैसे कि अगर मैं एग्जांपल लूँ तो आपको पनिशमेंट मिलती है, हमेशा यही एग्जांपल देती हूँ क्योंकि आप सभी स्कूल में पढ़े हुए हो और पनिशमेंट तो मिलती ही है कभी ना कभी। आपको है जो है हाथ खड़े करने के लिए बोल दिया गया तो उस टाइम पर आप जब अपने हाथों को खड़ा करते हो तो आपके जो हाथ होते हैं ऊपर की तरफ हो जाते हैं, यानी कि आपका जो शरीर है उससे दूर चले गए हैं। तो ये जो होता है आपका एबडक्शन होता है, ठीक। और जो ये अडक्शन होता है ये होता है जब शरीर के जो मध्य रेखा है उसके पास में आ जाता है, जो शरीर का अंग होता है तो उसे अडक्शन कहा जाता है। तो ऑप्शन नंबर जो ए है हमारा करेक्ट हो जाएगा यहाँ पर। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कोहनी को मोड़कर जब छाती के पास लाते हैं तो जब हम कोहनी को मोड़ते हैं, यानी कि ये जो कोहनी ऐसी थी, अब इसको मोड़कर अब हम अपनी जो छाती है उसके पास लेकर आ रही हैं, तो इसका मतलब क्या है, क्या होने वाला है इसका मतलब, इसमें से कौन सा होगा? फर्स्ट ऑप्शन फ्लेक्शन, दूसरा एडक्शन, तीसरा एक्सटेंशन और चौथा एबडक्शन। तो एक्सटेंशन भी नहीं होगा, एबडक्शन भी नहीं होगा, ठीक है। तो क्या होगा इसका आंसर, मुझे कोई कमेंट बॉक्स में बताएगा, फटाफट बताओ क्या होगा इसका आंसर। तो फ्लेक्शन जो होता है उसमें क्या होता है, जो जो जोड़ होते हैं उनकी जो दूरियां होती है वो कम हो जाती है। तो जैसे कि मैंने यहाँ पर दिखाया ना, पहले हाथ ऐसा था तो एंगल बहुत बड़ा था, अब एंगल कम हो गया था, तो कोण की जो दूरी होती है, कोण जो होता है वो कम बनता है जोड़ों में, तो इसलिए फ्लेक्शन हमारे यहाँ पर ए वाला ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट देखो, हाथ को बराबर में इस प्रकार से खेलते हैं, खोलते हैं, यहाँ पर खोलते आएगा, ठीक है, इस प्रकार से खोलते हैं जब हाथ शरीर की मध्य रेखा से दूर जा रही हो, तो हाथों को इस प्रकार से खोल रहे हैं कि मध्य रेखा से दूर जा रहे हैं। अब पहले चाहे कुछ भी गाया हो इन्होंने, पर एंड में इन्होंने बता दिया कि जो शरीर की मध्य रेखा से दूर जा रहे हो, शरीर का अंग जब शरीर की मध्य रेखा से दूर जाता है तो उसको क्या कहा जाता है, उसको उसको कहा जाता है एबडक्शन। ध्यान रखना है, एबडक्शन शरीर के जो अंग होता है वो दूर चला जाता है मध्य रेखा से, और जो एडक्शन होता है उसमें शरीर का जो अंग होता है मध्य रेखा के पास में आ जाता है। तो ऑप्शन हमारा ये ख वाला ठीक हो जाएगा। आई होप आप सभी को क्लियर हो रही होंगी बातें। देखो ये जो चैप्टर है इसमें घूम फिर के यही वाले क्वेश्चन आते हैं और बहुत इंपॉर्टेंट आते पक्का है इसमें से, ठीक है। अब देखो अगला यहाँ पर हमें मैचिंग दे दी गई फिर से, तो देखते हैं एक्सटेंशन क्या होता है। एक्सटेंशन जैसे मैंने कहा कुछ बढ़ा दिया जाता है, यानी कि जोड़ों के बीच में जो दूरी होती है, जो कोण होता है वो बढ़ जाता है जोड़ों के बीच में। तो देखते हैं यहाँ पर कौन सा ऑप्शन हमारा करेक्ट होगा। तो कोणों में यहाँ बढ़ोतरी लिखी गई, यानी कि जो एंगल है उस वो क्या है, बढ़ रहा है, बढ़ोतरी हो रही है, तो इसलिए इसका ये हो गया हमारा। तो देखो थर्ड कहाँ लिख रखा गया इसमें क्या वाले में, बस यहाँ पर बताया गया है, बाकी सारे ऑप्शन कट हो गए हमारे, ठीक है। एक दो और चेक कर लेते हैं रीचेक करने के लिए। एडक्शन, अब जो ये एडक्शन है वो क्या होता है, इसमें क्या होता है, जो मध्य रेखा होती है उसके निकट आ जाते हैं शरीर का अंग, तो उसे एडक्शन कहा जाता है। तो मध्य रेखा के पास में शरीर का कोई अंग आ रहा है तो उसे एडक्शन कहेंगे। तो देखो ये हो गया ना, बिल्कुल सही है, ये हमारा फर्स्ट ऑप्शन ही करेक्ट है। फिर भी हम बाकी भी चेक कर लेते हैं। ये दे रखा है यहाँ पर एबडक्शन। एबडक्शन क्या होता है, एबडक्शन में शरीर की मध्य रेखा से दूर चले जाता है अंग। तो देखो इसका कौन सा ऑप्शन है, ये इसका फोर्थ ऑप्शन है, हम्म, शरीर की मध्य रेखा से दूर। और फ्लेक्शन जो होता है एक्सटेंशन का बिल्कुल अपोजिट होता है, यानी कि कोण जो होता है कम बनता है इसमें। तो ये हो गया हमारा फर्स्ट वाला ऑप्शन करेक्ट। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, पहुंच गए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, देखा आप सभी ने, हाँ देखो अब जो यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया है ये क्वेश्चन आपके में कट हो चुका है, तो ये स्लाइड आपके लिए वेस्ट है। नेक्स्ट देखते हैं, देखो नेक्स्ट है हमारा न्यूटन की गति के दूसरे नियम को कहा जाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दूसरा नियम बहुत इंपॉर्टेंट है न्यूटन का, पूछ ही लिया जाता है। तो वो न्यूटन से काफ़ी क्वेश्चन आते हैं आपके। तो न्यूटन का जो नियम है उसका, यानी गति का जो नियम दिए थे न्यूटन ने, कितने दिए थे, तीन दिए थे, ठीक है।
तो दूसरा नियम को क्या कहा जाता है? पहला है वेग का नियम, दूसरा जड़ता का नियम, तीसरा त्वरण का नियम और चौथा क्रिया प्रतिक्रिया का नियम। तो त्वरण का नियम इसका बिल्कुल ठीक होगा। पहला जो होता है उसे जड़ता का नियम कहा जाता है और तीसरा जो होता है क्रिया प्रतिक्रिया का नियम होता है रिएक्शन का, ठीक है। तो ये हो गया आपका ये जो सी वाला ऑप्शन है करेक्ट। अगला देखिए, लंबी कूद में जंप की शुरुआत करते समय कौन सी जो कौन सा नियम है वो कार्य करता है। अगर देखो लंबी कूद करनी है या फिर चलना है, ठीक है, इसमें क्या हो रहा है, आप लंबी कूद करने के लिए पहले अपने पैरों को आप वो करेंगे ना, तो इसमें क्या होता है, जैसे हम चलते हैं पहले अपना एक पैर रखते हैं, फिर उस एक पैर को आप थोड़ा सा पीछे लेकर आते हो, फिर दूसरा जो पैर होता है अपना आगे रखते हो। ऐसा होता है ना, आप चल के देखना भी, तो आप चल के देखोगे तो इसी तरीके से बिल्कुल स्लो मोशन में चल के देखना। तो पहले हम आगे रखते हैं, फिर जो धरती होती है उसे वो हमारे पैर को पीछे की तरफ करती है, फिर हमारा दूसरा जो पैर होता है वो आगे आता है। तो इस तरीके से प्रोसेस होता है। इसी तरीके से लंबी कूद करेंगे तभी भी ऐसा ही होगा। तो ये सारे के सारे या फिर तैराकी वगैरह हो गई, ये जितनी भी चीज़ें हैं सारे के सारे जो एग्जाम्पल है वो कौन से हैं, ये सारे के सारे एग्जाम्पल आपके न्यूटन के तीसरे नियम के हैं। तो इसलिए ये हमारा सेकंड वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला देखो, अगला है आइजैक न्यूटन। तो आपको इनका पूरा नाम भी याद रखना है, पूछ लिया जाता है। आइजैक न्यूटन, तो जैसे मैंने कहा कि इसका नाम भी पूछ लिया जाता है, आपको ध्यान रखना है। तो आइजैक जो न्यूटन है, यहाँ पर जे के ऊपर एक ही मात्रा नहीं आएगी, ठीक है, ये भी ध्यान रखना है आपको। द्वारा खेल कूद वयस्क द्वारा गति के कितने नियम निर्धारित किए गए थे, तो न्यूटन के द्वारा गति के कितने नियम दिए गए हैं, न्यूटन के द्वारा जो लॉ दिए गए हैं वो कितने हैं, तीन हैं। तो इसको आपको ध्यान रखना है। थर्ड जो होगा हमारा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन बड़ा इंटरेस्टिंग है, पढ़ने में मजे आएंगे। तो देखो अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, एक तरीके से CASE STUDY बेस्ड क्वेश्चन है आपका। तो मैंने हर टाइप के क्वेश्चन जो है इंक्लूड कर दिए हैं यहाँ पर, जिससे आपको पढ़ने में मजे आए। तो देखो पढ़ने में भी और मार्क्स लेने में भी। तो देखिए घुड़सवारी में जब घोड़ा गति में होता है तो सवार भी घोड़े के साथ गति में रहता है, लेकिन जब घोड़ा अचानक रुक जाता है तो सवार का निचला हिस्सा घोड़े के साथ आराम करने के लिए आता है, लेकिन ऊपरी भाग गति में होता है। यह लगता है यह नियम। तो ये कहाँ पर लगता है? पहला ऑप्शन दे रखा है न्यूटन की गति का पहला नियम, दूसरा है न्यूटन की गति का दूसरा नियम, तीसरा है न्यूटन की गति का तीसरा नियम, और इनमें से कोई नहीं, फोर्थ ऑप्शन है हमारा। तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर कौन सा ठीक होगा, इससे पहले मैं थोड़ी सी इस क्वेश्चन को थोड़ा सा अच्छे से एक्सप्लेन करने की कोशिश करती हूँ। हम्म। यहाँ पर घुड़सवार दिया। मैं पहले आपको एक एग्जाम्पल देती हूँ। शायद आप सभी ने जब आपने साइंस पढ़ी होगी टेंथ क्लास में, तो आप सभी ने देखा होगा कि आप सभी जब या फिर आप डेली लाइफ में भी ट्रैवल वगैरह करते हो तो आप सभी ने देखा होगा कि आप कार में जा रहे हो तो कार जो होती है स्पीड में होती है और अचानक से कुछ ट्रैफिक आ जाता है और एकदम से कार को रोकना पड़ता है, ठीक है। तो इसके कार तो रुकती है, साथ ही साथ हम भी क्या है झटका लगकर हम आगे की तरफ आ जाते हैं। तो वो जो होता है वो न्यूटन का जो दूसरा नियम है उसके तहत होता है, यानी कि त्वरण का जो नियम है उसके तहत होता है।
और इसी प्रकार से जो घुड़सवारी है इसमें जो होता है, जो इसी प्रकार से जो ये दूसरे नियम के तहत नहीं पहले नियम के तहत होता है, आपको ध्यान रखना है। न्यूटन का जो फर्स्ट लॉ होता है उसके तहत होता है, जो मैंने अभी एग्जाम्पल दिया था, और अभी ये जो वाला बता रही हूँ ये भी आपका फर्स्ट नियम के तहत होगा, ठीक है। तो जैसे घुड़सवारी कर रहे हैं तो हम घोड़े के ऊपर होते हैं, तो घोड़ा चल रहा होता है तो एकदम से वो स्पीड में होता है, तो एकदम से अचानक से कुछ उसके सामने आ गया तो उसे रुकना पड़ गया घोड़े को। तो जो घोड़ा होता है जैसे ही वो रुकता है तो हमारा निचला हिस्सा, क्योंकि हम बैठे हुए थे वो तो स्थिर था, पर हमारा जो ऊपर का हिस्सा है उस पर एकदम से बारह ही जो बल है वो प्रयोग हुआ है, तो इस वजह से हम जो हैं हम गति में रहते हैं, यानी कि हम रुकते नहीं हैं। तो यहाँ पर जो है आपका फर्स्ट लॉ लगेगा, जैसे कि मैंने आप सभी को जो न्यूटन का लॉ समझाया था तो उसमें पढ़ाया था, नहीं देखी तो वीडियो देखो, आप सभी को आंसर आने चाहिए। तो हमारा फर्स्ट नियम यहाँ पर करेक्ट होगा। अगर आप सभी ने ये देखा कि ये बोल्ड किया गया है यही आंसर है तो आप सभी गलत हैं। तो ये हमारा ए वाला ऑप्शन करेक्ट होगा, गति का पहला नियम न्यूटन की गति का। दूसरा क्वेश्चन है, क्रिकेट में उच्च कैच लेने के दौरान खिलाड़ी को कैच लेते समय अपने हाथों को पीछे की ओर ले जाना होता है। इसमें सामान और ये जो होता है उस तरीके से जो है वो सामान बढ़ता है। इस प्रकार गेंद को रोकने के लिए आवश्यक बल घट जाता है। यहाँ लगता है, यानी कि जैसे ही जो वो होता है, जो कैच होती है जैसे ही वो करता है तो जो बॉल जितना उसका मास होगा उसके हिसाब से तो उसका बल जो होगा प्रयोग लगेगा उसका, यानी कि F equal to M A. तो इसलिए आपका यहाँ पर जो है ये कौन सा नियम यहाँ पर दिखाया गया है, यानी कि जितना इन्होंने कहा है कि यहाँ पर आपका जो तीसरा नियम है, दूसरे नियम का जो फॉर्मूला होता है F equal to M A होता है, ठीक है, जैसे मैंने अभी बोला। पर यहाँ पर हमारा तीसरा नियम प्रयोग हुआ है, कैसे, क्योंकि हमने जो दूसरा नियम है उसमें ये भी देखा था क्रिकेट का एग्जाम्पल दिया जाता है दूसरे नियम में, ठीक है। पर यहाँ पर जो एग्जाम्पल दिया गया है इसे अगर अच्छे से समझें हम तो इसमें कहा गया है कैच लेने के लिए जो खिलाड़ी अपने हाथों को पीछे की तरफ लेकर जाता है और उसी समान बल से वो आगे की तरफ लेकर आता है। जैसे ही वो जितना वो बल अपने जितना जो फोर्स होता है वो पीछे की तरफ लगाता है अपने हाथों के लिए, उसी बल से जितना लगाया था उसी से वो दोबारा से आगे की तरफ लेकर आता है और कैच पकड़ता है। तो उस टाइम पर उसका जो बल होता है वो क्या हो जाता है, घट जाता है जब गेंद को रोकने के लिए। तो ये जो होता है प्रतिक्रिया का नियम होता है, जितना हमने बल लगाया जितना हमने फोर्स लगाया उतना ही हमारे पर लगता है, प्रतिक्रिया होती है इसमें। तो इसलिए न्यूटन का थर्ड लॉ हो गया। अगला क्वेश्चन देखो, तैराकी में तैराक अपने हाथों का उपयोग करके पानी को पीछे की ओर धकेलते हैं, जैसे मैंने अभी बताया न्यूटन का थर्ड लॉ, उसमें क्या होता है जितना हम लगाते हैं बल उतने ही दोबारा से लगता है। तो पानी को जैसे हम पीछे की तरफ धकेलते हैं तो पानी हमें आगे की तरफ धकेलता है। ये किस में होता है, ये हमारा प्रतिक्रिया के नियम में होता है, न्यूटन का थर्ड लॉ होता है, यानी कि पानी पे हमने बल लगाया तो पानी ने प्रतिक्रिया दिखाई अपनी और हमें आगे की तरफ धकेला, ठीक है। और इसी प्रकार से जैसे हम चलते हैं तो हमने अपना पैर आगे की तरफ रखा तो हमने जो पैर रखा उसी की प्रतिक्रिया में जो धरती होती है हमें पीछे की तरफ धकेलती है, उसी प्रकार से फिर हम आगे चल पाते हैं। अगर ऐसा नहीं होता तो नहीं चल पाते, और गुरुत्वाकर्षण बल के कारण होता है ऐसा, ठीक है। और न्यूटन के थर्ड नियम के अनुसार होता है। तो ये हमारा यहाँ पर ये हो गया करेक्ट।
और ये जो फॉर्मूला मैंने बताया ध्यान रखना है, न्यूटन का जो सेकंड जो लॉ है उसका पूछा जाता है F equal to M A. अगला देखो, अगला क्वेश्चन आ गया है एबडक्शन। फिर से यही वाली आ गई हमारे। एबडक्शन क्या होता है, मैंने कितनी बार आप सभी को बताया एबडक्शन। तो एबडक्शन क्या होता है, हम्म इसमें क्या होता है, जो शरीर की मध्य रेखा होती है उससे जो शरीर का अंग होता है वो दूर चला जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो मध्य रेखा से दूर, तो यहाँ पर हमारा ये वाला करेक्ट हो गया, ठीक है। थर्ड देखो कहाँ पर दे रखा है, थर्ड केवल फर्स्ट वाले में दे रखा है और बाकी में नहीं दे रखा, फिर भी हम चेक कर लेते हैं। न्यूटन की गति का दूसरा नियम, तो न्यूटन की गति का दूसरा नियम त्वरण का नियम कहलाता है। तो यहाँ पर देखो फोर दे रखा है, बिल्कुल ठीक है, यही वाला हमारा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। दो से पता चल गया, फिर भी बाकी भी चेक कर लेते हैं। बल जो क्रिया के विपरीत दिशा में कार्य करता है, तो ये हमारा घर्षण बल होता है जो आपको नहीं पढ़ना है, तो ये आपके सिलेबस कट हो गया, नहीं एक्सप्लेन करूंगी मैं। फ्लेक्शन देखो, फ्लेक्शन जो होता है इसमें क्या होता है, जो कोन जो होते हैं उसमें, यानी कि जो शरीर में जो जोड़ का मूवमेंट करने पर जो कोन होता है उसमें क्या हो जाती है, कमी हो जाती है, तो वो होता है हमारा फ्लेक्शन। तो ये हो गया हमारा फर्स्ट, और इसके अकॉर्डिंग फर्स्ट वाला ऑप्शन करेक्ट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यांत्रिकी, यांत्रिकी क्या है यहाँ पर ये पूछा गया है, ठीक है। फिर यहाँ पर जड़ता का नियम, फिर ऊंची कूद की शुरुआत और एक्सटेंशन, तो कौन सा करेक्ट होगा? तो पहले हम बाकी सारे चलिए देखते हैं। जड़ता का नियम क्या होता है, न्यूटन का फर्स्ट लॉ है जड़ता का नियम, ठीक है। उन्होंने क्या यहाँ पे क्रिया प्रतिक्रिया का नियम नहीं, जड़ता का नियम क्रिया प्रतिक्रिया का नियम तो नहीं होता है। वस्तु अपने स्थान पर स्थिर रहती है, हाँ जो जड़ता का नियम होता है उसमें क्या होता है, जो वस्तु होती है जब तक उस पर बाहरी बल नहीं लगता तब तक वो वस्तु क्या रहती है, बिल्कुल स्थिर पोजीशन में ही रहती है, फिक्स ही रहती है। यानी कि अगर मैंने यहाँ पर क्या है एक बॉक्स रख दिया है, जब तक मैं इस पर या तो यहाँ से या यहाँ से या यहाँ से या यहाँ से फोर्स नहीं लगाऊंगी तब तक ये यहीं पर यहीं रहेगा, ठीक है। तो ये होता है। तो जड़ता का नियम जो है आपका ये वाला ऑप्शन करेक्ट हो गया इसका। अब देखो ये फोर्थ हो गया, सेकंड वाले का फोर्थ है, चलिए देखिए सेकंड का फोर्थ यहाँ पर दे रखा है, सेकंड का फोर्थ और कहीं नहीं दे रखा है, तो इसलिए हमारा ये ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। फिर भी देख लेते हैं, यांत्रिकी जो है वो ठोस पदार्थ का संपर्क में आना है, तो यांत्रिकी वाला जो कॉन्सेप्ट आपका वैसे कट हो चुका है इसका। अब देखो ऊंची कूद की शुरुआत, तो ऊंची कूद की शुरुआत करने के लिए हमारा कौन सा नियम लगता है, अभी मैंने बताया था आपको, तीसरा नियम लगता है न्यूटन का, यानी कि क्रिया प्रतिक्रिया का नियम। तो थर्ड का थर्ड हो गया यहाँ पर हमारा। एक्सटेंशन, तो एक्सटेंशन में कोन की जो दूरी होती है वो कम हो जाती है, आपको ध्यान रखना है। एक्सटेंशन दे रखा है यहाँ पर, तो एक्सटेंशन में तो बढ़नी चाहिए ना, कोन की जो दूरी होती है, है ना, एक्सटेंड हो जाती है, इसमें जो कोन के बीच में जो दूरी होती है वो बढ़ जाती है। तो यहाँ पर इन्होंने ऑप्शन में ही गलत लिखा है, यहाँ पर कम की जगह यहाँ पर हम वृद्धि लिख देते हैं, तो हमारा ये ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, क्वेश्चन ही गलत था ये।
तो फर्स्ट हो गया हमारा करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, न्यूटन की गति के दूसरे नियम को कहा जाता है। दूसरे नियम को क्या कहा जाता है? पहला है क्रिया प्रतिक्रिया का नियम ऑप्शन, दूसरा जड़ता का नियम, तीसरा त्वरण का नियम और चौथा वेग का नियम। तो दूसरे नियम को त्वरण का नियम कहा जाता है, तो ऑप्शन यहाँ पर सी हमारा करेक्ट हो जाएगा। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन है, लंबी कूद में जंप की शुरुआत करते समय कौन सा नियम कार्य करता है? देखो कितने बार रिपीट हो गया ये वाला क्वेश्चन, पर घुमा घुमा कर पूछा जा रहा है, कभी मैचिंग पूछ लेते हैं, कभी कैसे पूछ लेते हैं, तो इसलिए हर तरीके का क्वेश्चन आना चाहिए। हम्म, तो न्यूटन का तीसरा नियम कहा जाता है इसको। आगे देखिए, अगला है यहाँ पर फ्लैक्शन। फ्लैक्शन क्या होता है? हम्म, फ्लैक्शन पूछा गया है। फ्लैक्शन में जो जोड़ होते हैं उनके बीच में जो दूरी होती है वो क्या हो जाती है, कम हो जाती है। तो इसलिए हमारा ऑप्शन नंबर फोर्थ ठीक हो जाएगा। देखो क्या का फोर्थ यहाँ पर भी दे रखा है और यहाँ पर भी दे रखा है, ये दोनों ऑप्शन आपके कट हो गए, तो फर्स्ट और सेकंड रह गए। एक्सटेंशन यानी कि जोड़ के बीच में जो दूरी होती है वो बढ़ जाती है, तो ये हो गया हमारा फर्स्ट वाला ऑप्शन करेक्ट। देखो दोनों में फर्स्ट दे रखा है। अब देखिए अगला हमारा एबडक्शन। तो एबडक्शन डिसाइड करेगा कौन सा सही है। हम्म, तो एबडक्शन क्या होता है? जब मध्य रेखा से जो शरीर का अंग होता है वो दूर चला जाता है उसको कहा जाता है एडक्शन। ठीक है, तो ये जो होगा आपका यहाँ पर कहाँ पर दे रखा है, शरीर की मध्य रेखा से दूर होना, तो ये हो गया इसका। तो इसके अकॉर्डिंग हमारा ये सेकंड वाला ऑप्शन ठीक हो जाएगा, क्योंकि जो बचा हुआ है उसका ये वाला हो जाएगा। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला देखो, देखो आप देख रहे हो कि इसमें से ज़्यादातर मैचिंग के क्वेश्चन या फिर वैसे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। हम्म, अगला है कोहनी का मोड़ना। जब हमारे हाथ छाती की ओर जाते हैं, जब हम कोहनी को मोड़ते हैं और अपने हाथों को छाती की तरफ लेकर आते हैं, इसका मतलब क्या है? जब आप कोई सामान पकड़कर उठा रहे हैं, कोहनी को मोड़ रहे हैं, तो कोहनी को मोड़ने का मतलब पहले आपकी कोहनी इस तरीके से थी, अब आपकी कोहनी ऐसे बन गई, यानी कि एंगल कम हो गया। तो एंगल जब कम होता है उसे फ्लेक्शन कहा जाता है, और एंगल जब बढ़ जाता है जोड़ों के मूवमेंट करने पे उसे एक्सटेंशन कहा जाता है। ये बात ध्यान रखनी है। तो ये हो गया हमारा ये थर्ड वाला ऑप्शन ठीक। अगले देखो, हाथ को बराबर से इस प्रकार से खोलता खोलना, ठीक है, खोलना आएगा इस प्रकार से खोलना कि हाथ शरीर की मदद रे मदद रेखा, शरीर की मध्य रेखा, बड़ी मिस्टेक हो गई यहाँ पर, दोबारा से रीड करती हूँ। हाथ को बराबर से इस प्रकार से खोलना कि हाथ शरीर की मध्य रेखा से दूर जा रही है। तो हाथों को इस तरीके से खोलना कि शरीर की मध्य रेखा से दूर जा रहे हैं, तो पहले चाहे कुछ भी कहा हो, बात की बात देखते हैं कि शरीर की मध्य रेखा से दूर जा रहे हैं हाथ, तो उसे क्या कहा जाएगा? उसे कहा जाएगा जब दूर जा रहे हैं तो उसे एबडक्शन कहा जाता है। तो हमारा फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट हो गया। हम अगला देखते हैं क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, न्यूटन की गति के दूसरे नियम का गणितीय रूप है। तो गणितीय रूप कौन सा है न्यूटन गति का? पहला देखिए त्वरण इक्वल टू द्रव्यमान इंटू आयतन आयतन, दूसरा बल इक्वल टू द्रव्यमान इंटू में त्वरण, तीसरा बल इक्वल टू द्रव्यमान इंटू में वेग, और चौथा गति इक्वल टू दूसरी दूसरे के समय से भाग देना। क्या लिख रखा है इन्होंने, ऑप्शन ही इनकरेक्ट है। ये आपका प्री बोर्ड से मैंने क्वेश्चन लिया है, इंपॉर्टेंट था इसलिए मैंने डाल दिया इसमें। तो आपका ये वाला ऑप्शन करेक्ट होगा, बल इक्वल टू जो द्रव्यमान इंटू में त्वरण, त्वरण को ए से डिनोट करते हैं, ये एफ हो गया आपका, ठीक है। और ये जो है आपका, ये जो होता है एफ इक्वल टू एम ही होता है, सॉरी ये एम हो गया और ये एफ हो गया, ठीक है। एफ यानी कि फोर्स यानी कि बल, फिर ये एम और फिर इंटू जो त्वरण, ठीक है। एम को हम मास बोलते हैं, ठीक है। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन भी आपके प्री बोर्ड से लिया गया है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिए यहाँ पर एक ये संस्थान है, ये क्या कर रही है, इसके जो प्रोफेसर है उन्होंने बताया कि अगर हम सामान्य विद्यार्थियों को भी खेलों के उदाहरणों से विज्ञान के सिद्धांत पढ़ाते हैं तो वह विद्यार्थियों को जल्दी व आसानी से समझ आते हैं। उदाहरण के तौर पर तैराक आगे बढ़ने के लिए पानी को पीछे की ओर ढकेलता है, बराबर व प्रतिक्रिया में पानी तैराक को उतनी ही शक्ति से धक्का देती है। तो इस नियम का संबंध है तैराक जो है ना, तैर या फिर तैरना बोलूँ, तैराकी बोलूँ, ये जो है आपका तीसरा नियम है। जिस बल से आप क्या कर रहे हैं, पानी को ढकेल रहे हैं, उसी बल से पानी आपको आगे की तरफ धकेल रहा है। तो इसलिए आपका तीसरा नियम जो न्यूटन का है यहाँ पर लग रहा है। तो ये हो गया हमारा तीसरा वाला ऑप्शन करेक्ट। ऐसा मत सोचना तीसरा तो तीसरे में ही लिखा जाएगा, गति का तीसरा नियम ऑप्शन में हमेशा ऐसा नहीं होता है, ठीक है। तो ये हमारा ऑप्शन करेक्ट हो गया। और अब इसके साथ ही आपकी जो ये वीडियो यहाँ पर कंप्लीट होती है, क्लास कंप्लीट होती है, आपके MCQs कंप्लीट होते हैं। जितने बन सके MCQs मैंने बनाए, कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए। MCQs तो अपने आप छुट्टियों में हल हो जाएंगे अगर कॉन्सेप्ट क्लियर होगा तो, ठीक है। और वीडियो अच्छी लगी, क्लास अच्छी लगी तो लाइक करो, शेयर करो और कमेंट करके बताओ कैसी लगी, ठीक है। आप सभी का वेट रहेगा, आप सभी कमेंट का। लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब कर देना। और yoneek classes इंस्टाग्राम आईडी को फॉलो कर सकते हो, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करना बिल्कुल मत भूलना। वहीं पर नोटिफिकेशन जब हम-, हमारी यूट्यूब चैनल पर नहीं पहुंच पाती है तो वहाँ पर आप सभी के साथ शेयर की जाती है, ठीक है। तो अब जो है हम सभी मिलेंगे अपनी नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए take care, bye bye, thank you so much.